Chanakya IAS Academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू-कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के फैसले को बरकरार रखा है, इसी के बारे में। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की बेंच ने सर्वसम्मति से फैसला देते हुए जम्मू-कश्मीर के विशेष दर्जे को खत्म करने के फैसले को बरकरार रखा है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि अगले साल सितंबर तक जम्मू-कश्मीर में चुनाव करवाने के लिए कदम उठाने चाहिए। शीर्ष अदालत ने कहा है कि जम्मू-कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा जितनी जल्दी बहाल किया जा सकता है, कर देना चाहिए। अब हम बात करेंगे कि ये पूरा मामला क्या है। मामला ये है कि केंद्र की बीजेपी सरकार ने साल 2019 में अनुच्छेद 370 को निरस्त करके जम्मू-कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया था। इस फैसले की संवैधानिक वैधता को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट की जिस संविधान पीठ ने इस फैसले में फैसला सुनाया है, उसमें मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ के अलावा justice Sanjay Kishan Kaul, B R Gavai और सूर्यकांत शामिल हैं। इस मामले में कुल 23 याचिकाएँ दायर की गई थी। याचिकाकर्ताओं में नागरिक समाज संगठन, वकील, राजनेता, पत्रकार और कार्यकर्ता शामिल हैं। याचिकाकर्ताओं ने अदालत से अनुच्छेद 370 को निरस्त करने और राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने को रद्द करने की मांग की थी। याचिकाकर्ताओं का तर्क था कि यह लोगों की इच्छा के खिलाफ जाने के लिए किया गया एक राजनीतिक कृत्य था। संविधान पीठ में शामिल जस्टिस संजय किशन कौल ने जम्मू-कश्मीर में अभी तक हुई हिंसा के मामलों को देखने के लिए एक समिति का गठन करने का सुझाव भी दिया है। अब हम बात करेंगे इस फैसले के मुख्य बिंदुओं के बारे में। फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि राष्ट्रपति शासन के दौरान राज्य की ओर से लिए गए केंद्र के फैसले को चुनौती नहीं दी जा सकती। अनुच्छेद 370 युद्ध जैसी स्थिति में एक अंतरिम प्रावधान था। इसके टेक्स्ट को देखें तो ये पता चलता है कि यह अस्थायी प्रावधान था। जस्टिस चंद्रचूड़ ने यह भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त करने के लिए आदेश जारी करने की राष्ट्रपति की शक्ति और लद्दाख को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाने के फैसले को वैध मानता है।
अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी करने के खिलाफ याचिकाकर्ताओं ने एक दलील ये भी दी थी कि राष्ट्रपति शासन के दौरान केंद्र सरकार राज्य की तरफ से इतना अहम फैसला नहीं ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि भारत में विलय के बाद जम्मू-कश्मीर के पास आंतरिक संप्रभुता का अधिकार नहीं है। फैसले के बारे में और विस्तार से अगर बात करें तो मुख्य न्यायाधीश के अनुसार राष्ट्रपति के पास अनुच्छेद 370 हटाने का अधिकार है। सीजेआई ने कहा कि जम्मू-कश्मीर संविधान सभा की सिफारिशें राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं है और भारतीय संविधान के सभी प्रावधान जम्मू-कश्मीर पर लागू हो सकते हैं। न्यायाधीश ने कहा कि अनुच्छेद 370-3 के तहत राष्ट्रपति को 370 को निष्प्रभावी करने का अधिकार है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा कि राज्य में युद्ध जैसे हालात की वजह से अनुच्छेद 370 एक अस्थायी व्यवस्था थी और संविधान के अनुच्छेद 1 और 370 से ये स्पष्ट है कि जम्मू-कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है। फैसला सुनाते हुए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने चुनाव आयोग को निर्देश दिया है कि वो सितंबर 2024 तक जम्मू-कश्मीर में चुनाव करवाएं। मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि हम निर्देश देते हैं कि भारत का चुनाव आयोग 30 सितंबर 2024 तक जम्मू-कश्मीर विधानसभा के चुनाव करवाने के लिए कदम उठाए। इस संविधान पीठ ने 16 दिनों तक चली जिरह के बाद इस साल 5 सितंबर को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। अब हम बात करेंगे इस पूरे फैसले की मुख्य बातों के बारे में। जम्मू-कश्मीर के पास भारत में विलय के बाद आंतरिक संप्रभुता का अधिकार नहीं है। राष्ट्रपति शासन की घोषणा को चुनौती देना वैध नहीं है। अनुच्छेद 370 एक अस्थायी प्रावधान था। संविधान सभा के भंग होने के बाद भी राष्ट्रपति के आदेशों पर कोई प्रतिबंध नहीं है। राष्ट्रपति का शक्ति प्रयोग दुर्भाग्यपूर्ण नहीं था, इसके लिए राज्य से सहमति लेना जरूरी नहीं था। लद्दाख को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाना भी वैध है। जम्मू-कश्मीर को राज्य का दर्जा बहाल करके जल्द से जल्द चुनाव हो। अब हम बात करेंगे अनुच्छेद 370 क्या था इसके बारे में। अनुच्छेद 370 भारतीय संविधान का एक प्रावधान था। यह जम्मू-कश्मीर को विशेष दर्जा देता था। यह भारतीय संविधान की उपयोगिता को राज्य में सीमित कर देता था। संविधान के अनुच्छेद 1 के अलावा जो कहता है कि भारत राज्यों का एक संघ है, कोई अन्य अनुच्छेद जम्मू-कश्मीर पर लागू नहीं होता था। जम्मू-कश्मीर का अपना एक संविधान था। भारत के राष्ट्रपति के पास जरूरत पड़ने पर किसी भी बदलाव के साथ संविधान के किसी भी हिस्से को राज्य में लागू करने की ताकत थी। हालांकि इसके लिए राज्य सरकार की सहमति अनिवार्य थी। इसमें यह भी कहा गया था कि भारतीय संसद के पास केवल विदेश मामलों, रक्षा और संचार के संबंध में राज्य में कानून बनाने की शक्तियां हैं।
इस अनुच्छेद में इस बात की भी सीमा थी कि इसमें संशोधन कैसे किया जा सकता है। इसमें कहा गया था कि इस प्रावधान में राष्ट्रपति जम्मू-कश्मीर की संविधान सभा की सहमति से संशोधन कर सकते हैं। जम्मू और कश्मीर की संविधान सभा का गठन 1951 में किया गया था। इसमें 75 सदस्य थे। इसमें जम्मू और कश्मीर के संविधान का मसौदा तैयार किया गया था, ठीक उसी तरह जैसे भारत की संविधान सभा ने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार किया था। राज्य के संविधान को अपनाने के बाद नवंबर 1956 में जम्मू-कश्मीर संविधान सभा का अस्तित्व खत्म हो गया था। बीजेपी काफी लंबे समय से इस अनुच्छेद को कश्मीर में भारत के साथ एकीकरण की दिशा में कांटा मान रही थी। इस अनुच्छेद को 4 साल पहले निरस्त कर दिया गया। 5 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति ने एक आदेश जारी किया। इससे संविधान में संशोधन हुआ। इसमें कहा गया कि राज्य की संविधान सभा के संदर्भ का अर्थ राज्य की विधानसभा होगा। इसमें यह भी कहा गया था कि राज्य की सरकार राज्य के राज्यपाल के समकक्ष होगी। यहाँ यह भी महत्वपूर्ण है क्योंकि जब संशोधन पारित हुआ तो जम्मू-कश्मीर में दिसंबर 2018 से राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था। जून 2018 में भाजपा ने पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया था। इसके बाद राज्य 6 महीने तक राज्यपाल शासन और फिर राष्ट्रपति शासन के अधीन रहा। सामान्य परिस्थिति में इस संशोधन के लिए राष्ट्रपति को राज्य विधानमंडल की सहमति की जरूरत होती, लेकिन राष्ट्रपति शासन के कारण विधानमंडल की सहमति संभव नहीं थी। इस आदेश ने राष्ट्रपति और केंद्र सरकार को अनुच्छेद 370 में जिस भी तरीके से सही लगे संशोधन करने की ताकत दे दी थी। इसके अगले दिन राष्ट्रपति ने एक और आदेश जारी किया। इसमें कहा गया कि भारतीय संविधान के सभी प्रावधान जम्मू-कश्मीर पर लागू होंगे। इससे जम्मू-कश्मीर को मिला विशेष दर्जा खत्म हो गया। 9 अगस्त को संसद ने राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में बांटने वाला एक कानून पारित किया। जम्मू-कश्मीर में विधानसभा होगी लेकिन लद्दाख में नहीं होगी। जम्मू-कश्मीर में 5 अगस्त से लॉकडाउन लगा दिया गया था। वहां कर्फ्यू लगा दिया गया था। टेलीफोन नेटवर्क और इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई थी। राजनीतिक दलों के नेताओं समेत हजारों लोगों को या तो हिरासत में ले लिया गया या गिरफ्तार किया गया या फिर नजरबंद कर दिया गया। जम्मू-कश्मीर में सुरक्षा बल के कई लाख जवानों को तैनात किया गया। 2G इंटरनेट को कुछ महीने बाद जनवरी 2020 में बहाल किया गया, जबकि 4G इंटरनेट को फरवरी 2021 में बहाल किया गया। अनुच्छेद को हटाए जाने के तुरंत बाद इसे चुनौती देते हुए कई याचिकाएं दायर की गई।
अगस्त 2009 में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को पाँच जजों की बेंच के पास भेज दिया था। अदालत ने इस साल अगस्त में इस मामले की अंतिम दलील सुननी शुरू की थी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.